हेलो एवरीवन, सभी लोगों का स्वागत है फ्रेंड। तो मैं Rajesh Sharma आप लोगों का स्वागत करता हूं Unacademy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। और जैसा कि फ्रेंड हम लोग geography के प्रश्नों को देखेंगे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, और उसके माध्यम से सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, कैसे क्वेश्चंस वगैरह आ रहे हैं। तो लेट्स बिगिन, स्टार्ट करते हैं फ्रेंड। और उसके पहले मैं आपको Unacademy के बारे में बता दूं, Unacademy इंडिया का बेस्ट ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और बिल्कुल ज्वाइन करें। ज्वाइन करने पर आपको बहुत सारे बेनिफिट होते हैं और अपने प्रिपरेशन को आप स्ट्रीमलाइन करते हैं। ज्वाइन करने पर आपको फ्रेंड डेली live classes मिलेंगी, स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलता है, बिल्कुल प्लान किया हुआ कोर्स मिलता है, लाइव टेस्ट है, क्विज प्रोग्राम है, Unlimited Access कर पाते हैं। बिल्कुल रविंद्र कुमार यादव जी, बिल्कुल स्वागत है आपका, गुड इवनिंग। एंड सबसे पहले फ्रेंड आप Unacademy का ऐप आप लोग डाउनलोड कर लो। तो अगर Unacademy का ऐप डाउनलोड करोगे तो इससे आपको सारे Unacademy की जो क्लासेस वगैरह हैं आपको मालूम चलेंगे। और मेरा टेलीग्राम लिंक सब्सक्राइब कर लो, तो इससे मेरे सारे क्लास के नोटिफिकेशन वगैरह आपको मिलेंगे, सारे नोट्स वगैरह आपको मिलते जाएंगे फ्रेंड। और ज्वाइन करने पर आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर एक प्लेटफॉर्म पर मिलते हैं और बहुत सारे कोर्सेज आपके हैं फ्रेंड, प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए, बिल्कुल नमस्कार जी, प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए, राइटिंग स्किल, एसे, ऑप्शनल, सारी चीज़ों की क्लासेज आपको मिल जाएंगी। और फी जो आपका फ्रेंड है, देखो दो तरह का कोर्स है, एक तो आपका प्लस है और एक आपका आइकॉनिक है। प्लस में आपको स्टडी मिलती है और आइकॉनिक में आपको स्टडी के साथ साथ प्रॉपर गाइडेंस मिलता है, ठीक है। हम्म, सर सबसे पहले मैं आप बिल्कुल आप सबसे पहले आए हैं, आपको बहुत बहुत धन्यवाद रविंद्र कुमार जी। तो आप ज्वाइन करते हो फ्रेंड आपका तो प्लस का जो कोर्स है सिक्स मंथ का, ट्वेल्व मंथ्स का, ट्वेंटी फोर मंथ्स का एंड थर्टी सिक्स मंथ का, ये आपका फ़ी यहाँ पे डिस्प्ले कर रहा है। आप मेरे कोड को यूज़ करेंगे तो आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा फ्रेंड। सिक्स मंथ से सिक्स मंथ का थर्टी सिक्स आपका है, वन ईयर का फोर्टी फोर फाइव फिफ्टी है और टू ईयर्स का सिक्सटी फोर एट हंड्रेड है और थ्री ईयर्स का एटी वन थाउजेंड है। और इसमें आप ई एम आई के थ्रू भी आप पे कर सकते हैं, ठीक है ना। उसी तरह से आपका फ्रेंड ऑप्शनल आपका है, आइकॉनिक का बताऊंगा। ऑप्शनल की जो आपके सिक्स मंथ से लेकर थ्री इयर्स तक की ये फ़ी है, यहाँ पे कोड यूज़ करेंगे। ऑप्शनल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो ऑप्शनल को डिसाइड करें और डिसाइड करने के बाद फिर आप उसको ऑप्ट करें। और जीएस के साथ अगर आप लेते हैं तो उसमें भी आपको डिस्काउंट मिलता है। और प्लस का अगर देखते हैं फ्रेंड आपका यहाँ पर देखें प्लस का six month, twelve month, twenty four month and thirty six month है। यहाँ पर फी डिस्प्ले कर रहा है, आप मेरे कोड को यूज़ करें तो आपको ये डिस्काउंट वगैरह मिल जाएगा इसमें। उसी तरह से आइकोनिक है, वन ईयर का, टू ईयर का, थ्री ईयर का, और यहाँ पर आपको, यहाँ पर आपका ये आपका फी हो जाएगा फ्रेंड। और Unacademy का जो कॉम्बैट प्रोग्राम है तो आप लोग सभी लोग कर रहे होंगे Unacademy कॉम्बैट प्रोग्राम, तो बिल्कुल ज्वाइन करें। चौदह फरवरी को है, अट्ठाईस फरवरी को है, सिक्सटी मिनट का सेशन होता है, सिक्सटी क्वेश्चन है, रिलेटिव स्कोरिंग होता है, फोर्टनाइटली कॉन्टेस्ट होता है। अपने सेल्फ इवोल्यूशन के लिए इस पर काम करें, काफ़ी अच्छा है, नेशन वाइड आपकी रैंकिंग होगी। और इसमें आप फ्रेंड इसको अगर आप करते हैं क्वालिफाई तो इसमें बहुत सारे आपको बेनिफिट मिलेंगे। ट्वेल्थ फेब से आपका दो हज़ार बाईस के लिए बैच शुरू हो रहा है और दो हज़ार तेईस के लिए आपका ट्वेल्थ फेब से हो रहा है फ्रेंड। और ये आपका जो एनसीईआरटी का बैच है, तो इस बैचेज स्टार्ट हो चुके हैं आपके। और इसमें Unacademy का कॉम्बैट प्रोग्राम आपका फ्रेंड इसमें है, जिसमें आप ऑप्शनल के साथ जीएस करते हैं तो आइकोनिक के साथ करेंगे वन ईयर का तो eighty eight thousand seven zero five है, और दो साल के लिए करेंगे तो one thirty one five one zero है, और तीन साल के लिए one sixty seven two twenty है, जिसको आप ईजी ई एम आई के थ्रू पे कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड के थ्रू। और उसी तरह से आपका प्लस का है फ्रेंड, प्लस के अंतर्गत आपका वन ईयर का जीएस और ऑप्शनल, टू इयर्स का है और थ्री इयर्स का है। तो मेरे कोड को यूज़ करें, इसमें आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और ये एक सबमिट हो रहा है फ्रेंड आपका Unacademy समिट टू पॉइंट जीरो, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको रजिस्टर कर रहे हैं आप लोग। काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशनल रहेगा, काफ़ी ज़्यादा इंस्पायरिंग रहेगा, तो बिल्कुल अटेंड करें इसको। इसमें इंडिया के इंडिया के आप बेहतरीन पर्सनैलिटी जो हैं वो आपसे मुखातिब होंगे, तो सभी लोगों को सुनेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा फ्रेंड। तो बिल्कुल ज्वाइन करें इसको, और मेरे कोड को यूज़ करते हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट मिलेंगे। तो लेट्स बिगिन फ्रेंड, हम लोग स्टार्ट करते हैं। नीलम कुमारी जी बिल्कुल गुड इवनिंग। तो फ्रेंड हम लोग बात करते हैं, हम लोगों ने UPSC के क्वेश्चंस को देख रहे थे geography के, इसके माध्यम से पूरा हम लोग प्रिपरेशन करेंगे। तो लेट्स बिगिन, हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो पिछले बार हम लोगों ने 20 क्वेश्चन तक किया था फ्रेंड, तो अभी हम लोग 21 से करेंगे। इसमें टोटल आपका टोटल आपका क्वेश्चन जो आपका है इस फ्रेंड, इसमें इसमें टोटल क्वेश्चन आपको मिलने वाला है वन थर्टी क्वेश्चन है आपको मिलेगा फ्रेंड, और 2020 का भी, तो टोटल मिलाकर आपको करीब 145 क्वेश्चन या 150 के लगभग आपको क्वेश्चन मिलने वाला है। और ये पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपका है, जिसमें हम लोगों ने पिछले क्लास में 20 क्वेश्चन को किया था, ठीक है। तो पिछले क्लास में हम लोगों ने 20 क्वेश्चन को किया था और आज फिर हम लोग आगे से 21 से स्टार्ट करेंगे और इस पर प्रॉपर आपको एक्सप्लेनेशन देंगे। बिल्कुल विभा वेलकम आपका, सभी लोग का, सभी लोग जुड़ते चले जाओ। तो सबसे पहले फ्रेंड हम लोग देखते हैं यहाँ पर, और ये जो आपका होने वाला है, थोड़े मैं आपको क्लास के बारे में बीच में बता दूंगा कि आज ये सेशन है, कल भी सेशन आपका होगा छः बजे से, ठीक है ना, कल भी आपका छः बजे सेशन होगा। और संडे को स्पेशल एक क्लास लेके आ रहा हूँ जिसमें पूरे physical geography के क्वेश्चन को क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग स्टडी करेंगे। तो ये मतलब फ्राइडे सैटरडे संडे तीन दिन आपका एमसीक्यू रहने वाला है। बाकी मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे जिसमें फिजिकल वर्ल्ड और इंडियन तीनों की क्लासेस होंगी, एक एक दिन होंगी, और बाकी तीन दिन आपका एमसीक्यू होगा फ्रेंड। और मंडे से आपका ऑप्शनल की भी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी फ्रेंड। और सुबह जो Unacademy Special Classes चल रही हैं तो कल सुबह उसकी क्लास होगी जिसमें हम लोग क्वेश्चंस वगैरह को देखेंगे, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये प्रश्न आपका है, ये आपके सामने क्वेश्चन है, आप लोग को इसका आंसर करना है। ये प्रश्न आपका फ्रेंड है कि दक्षिण भारत से, हाँ ये स्टेटमेंट आपका है, दक्षिण भारत से उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है। और दूसरा है उत्तरी मैदानों में वार्षिक दृष्टि की मात्रा, वार्षिक वृष्टि मतलब वर्षा की मात्रा, वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूरब से पश्चिम की ओर घटती है। तो ये दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है कि दोनों में से कौन सा सही है या दोनों सही होगा। तो आप लोग ऐसा इसका आंसर करो फ्रेंड, आप लोग इसका आंसर करो, क्या इसका आंसर होगा। 21 का दक्षिण भारत से उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है। और दूसरा आपका है उत्तरी मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूरब से पश्चिम की ओर घटती है। थोड़ा आप लोग शेयर कर दो, थोड़ा स्टूडेंट्स वगैरह और आ जाए इसमें, ठीक है। हाँ, और लोग भी आंसर करें फ्रेंड इसमें, क्या इसका आंसर होगा। संख्या बहुत ही कम है, तो इसका क्या आंसर होगा आप लोग बताएं। दक्षिण भारत से उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि घटती है और उत्तरी मैदानों में वार्षिक वृष्टि की मात्रा पूरब से पश्चिम की ओर घटती है। तो और लोग भी इसका आंसर करें, जितना ज़्यादा होगा आप लोग शेयर कर दो फ्रेंड, आप लोग सभी लोग शेयर कर दो इसमें मैक्सिमम लोगों को अपने ग्रुप वगैरह में। तो इसका आंसर जो है विभा ने बताया है, बिल्कुल सी आंसर होगा इसका, बिल्कुल सही होगा, सी आंसर इसका होगा। और भी लोग जवाब दें।
तो एक और दो दोनों आपका इसका आंसर है, दोनों स्टेटमेंट आपका सही है कि दक्षिण भारत से उत्तरी भारत की ओर मानसून की अवधि जो है वो घटती जाती है, ठीक है ना। मतलब साउथ से लेकर, साउथ से ये नॉर्थ हो गया आपका और ये आपका साउथ हो गया, तो साउथ से नॉर्थ की ओर जाने पर क्या होता है आपका, इसकी अवधि जो है वो कम होती जाती है। और पूरब से पश्चिम की ओर, जब पूरब से पश्चिम की ओर जाते हैं आप, ये ईस्ट है और ये आपका क्या है, वेस्ट है, तो ईस्ट से वेस्ट की ओर जाते हैं तब भी क्या होती है, वार्षिक वृष्टि की मात्रा जो एनुअल रेनफॉल है उसकी जो मात्रा है वो क्या हो जाती है, घट जाती है। तो ये दो स्टेटमेंट होगा। और दक्षिण पश्चिम मानसून आपका फ्रेंड है तो केरल के तट पर एक जून को पहुंचता है। कब पहुंचता है? केरल के तट पर एक जून को पहुंचता है। और 10 और 13 जून के बीच में ये पवनें मुंबई और कोलकाता तक पहुंच जाती है, 10 से 13 जून के बीच में। और मध्य जुलाई तक, 15 जुलाई तक संपूर्ण उपमहाद्वीप में ये पहुंच जाती है मानसून पवनें, ठीक है ना। तो ये चीजें आपका होगा। अगला प्रश्न आपका फ्रेंड है, अगला क्वेश्चन देखें आप, थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दें कि दक्षिण पश्चिम मानसून भारत के केरल तट पर एक जून को पहुंचता है और 10 और 13 जून को बीच में ये मुंबई और कोलकाता तक पहुंच जाती है और मध्य जुलाई तक संपूर्ण उपमहाद्वीप दक्षिण पश्चिम मानसून के प्रभावाधीन में आ जाता है। और सितंबर के आरंभ से उत्तर पश्चिमी भारत से मानसून क्या है, पीछे हटने लगता है। इसको लौटती हुई मानसून बोलते हैं या रिट्रेटिंग मानसून बोलते हैं। लौटती हुई जो मानसून पवनें हैं बंगाल की खाड़ी से आर्द्रता ग्रहण करके उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में तमिलनाडु में वर्षा कराती हैं और भारत के उत्तरी विशाल मैदानों में मानसूनी पवनों का प्रवेश पश्चिम बंगाल से हिमालय के समानांतर पश्चिम की ओर होता है और अपने प्रवेश के क्रम में पहले आने वाले स्थानों में पवनें भारी मात्रा में वर्षा करती है। तो ये आपका इसका एक्सप्लेनेशन हो गया। अगला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित राज्यों पर विचार करें, ठीक है, निम्नलिखित राज्यों पर विचार करें, इसमें क्या आपका होगा, निम्नलिखित राज्यों पर विचार करें और हम्म तो इसमें क्या इसका आंसर होगा देखना है। निम्नलिखित राज्यों पर विचार करें, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उड़ीसा। तो उपयुक्त राज्यों के संदर्भ में राज्य के कुल क्षेत्रफल की तुलना में वन आच्छादन मतलब फॉरेस्ट, वन आच्छादन की जो प्रतिशतता है, परसेंटेज है, प्रतिशतता के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा सही आरोही अनुक्रम है। आरोही मतलब क्या हुआ, बढ़ते क्रम में। आरोही मतलब क्या हो जाएगा फ्रेंड, बढ़ते क्रम में कौन सा है, तो इसका आप लोग को जवाब देना है।
ठीक है, बढ़ते क्रम में कौन सा है इसको देखना है। ये हालांकि 2012 का प्रश्न पूछा हुआ है, ठीक है, 2012 का प्रश्न ये पूछा हुआ है। तो 2019 के अंतर्गत जो फॉरेस्ट रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको देखना होगा फ्रेंड, ठीक है। तो इसके अंतर्गत उस समय क्या आंसर था वो मैं आपको बता दूंगा, तो सभी लोग इसका आंसर करें, क्या इसका आंसर होगा। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और उड़ीसा। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है आपको बताना होगा। हम्म, तो इसके अंतर्गत आपका आंसर क्या होगा आपको देखना होगा फ्रेंड। ये मैंने पूरा आपको बता रखा है। उपयुक्त राज्यों के संदर्भ में राज्य के कुल क्षेत्रफल की तुलना में, मतलब एरिया वाइज किसके पास ज्यादा है, ठीक है, एरिया वाइज किसके पास ज्यादा है इसको आपको देखना है। तो 2019 के रिपोर्ट के अनुसार इसमें उस समय जो आपका आंसर होगा फ्रेंड, आपका उस समय जो आपका आंसर होगा वो आपका सी इसका आंसर होगा, 3 2 4 1, ठीक है। तो एरिया वाइज अगर देखा जाएगा तो एरिया वाइज देखा जाएगा फ्रेंड, तो अभी के हिसाब से देखा जाएगा तो क्या हो जाएगा, मध्य प्रदेश, एमपी और फॉरेस्ट कवर एरिया वाइज, ठीक है। तो उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, और उसके बाद छत्तीसगढ़, और उसके बाद उड़ीसा, और उसके बाद फिर आपका क्या हो जाएगा, महाराष्ट्र, ठीक है। ये मतलब सबसे ज्यादा क्या है, मतलब महाराष्ट्र से एमपी की ओर, ये हो गया आपका आरोही क्रम, सबसे ज्यादा क्या हो जाएगा, एमपी में हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका इसका आंसर होगा, आप इसको देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जो आंसर होगा, ठीक है, यहाँ पर जो आपका आंसर होगा दो तीन चार एक, हाँ इसके अनुसार आपका जो आंसर होगा फ्रेंड आपका उस समय जो पूछा गया 2012 में तो उसके अनुसार सी होगा, लेकिन अगर अभी देखा जाएगा तो मध्य प्रदेश है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या हो जाएगा आपका दो, मतलब कुल मिलाकर क्या हो जाएगा आपका फ्रेंड, सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में है, फिर अरुणाचल में है, अरुणाचल ऑप्शन नहीं है, फिर छत्तीसगढ़ होगा, घटते क्रम में होगा लेकिन, ठीक है ना, तो ये घटते क्रम में हो गया और एमपी में सबसे ज्यादा होगा, ठीक है। तो आगे हम लोग देखते हैं फ्रेंड, अगला प्रश्न है कि भारत में निम्नलिखित में से किस एक वन प्रारूप में सागौन, जानते होंगे टिक, सागौन जो है टिक एक प्रभावी वृक्ष स्पेसीज है, तो ये किस ग्रुप में आपका ये आता है, ये आपको बताना है, ये किस ग्रुप में आपका आता है। उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती होगा, मतलब ट्रॉपिकल आपका ह्यूमिड डेसिडुअस आपका होगा, ट्रॉपिकल एवरग्रीन रेनी मतलब वर्षा वन, उष्णकटिबंधीय कटीली झाड़ी वन और घास स्थलयुक्त शीतोष्ण वन। तो किसमें आपका आएगा सागौन टिक आपका किस प्रारूप में आएगा ये आपको बताना है, ठीक है। सागौन किस प्रारूप में आएगा आपको ये बताना है फ्रेंड, ठीक है। तो सभी लोग इसका आंसर करें, इसका क्या आंसर होगा ए बी सी डी में, जल्दी से बता दें आंसर क्या होगा इसका। ये सब UPSC के क्वेश्चन पूछे गए हैं, इससे आपको आइडिया लगता है कि कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आपको देखना होगा। तो निम्नलिखित में से किस एक वन प्रारूप में सागौन एक प्रभावी वृक्ष स्पेसीज है? हिमांशु तिवारी जी आपने बोला है बी, ठीक है। और भी लोग आप लोग बताएं और क्या इसका आंसर होगा। किस एक वन प्रारूप में सागौन एक प्रभावी वृक्ष है? ए होगा, बी है, सी है, डी है। इसके लिए आपको पूरा बी आंसर होगा, सभी लोगों ने बी बताया है। तो नेचुरल वेजिटेशन जो आपका फ्रेंड है इस पर आपको पूरा पढ़ना होगा। नेचुरल वेजिटेशन, प्राकृतिक वनस्पति जो है उसके बारे में पूरा आपको आइडिया होना चाहिए। तो इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। इसका आंसर ए होगा, इसका ए आंसर होगा उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन। तो सागौन या तो सागौन बोलते हैं या तो क्या बोलते हैं, टिक बोलते हैं। ये ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट होता है, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, ठीक है। पर्णपाती का मतलब क्या होता है, जो अपना पत्ता गिरा देता है। एक प्रमुख वृक्ष है और ये मानसूनी वन का पैटर्न है।
और उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन जो है भारत के उन सभी भागों में पाया जाता है फ्रेंड जहां पर 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा होती है। ये वन उत्तर पूर्वी राज्य में हिमालय के फुटहिल्स में, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल पर, पश्चिमी घाट के पूर्वी ढाल पर ध्यान रखिएगा, छोटा नागपुर के पठार पर और उड़ीसा में पाए जाते हैं। इन वनों में साल है, सागौन है, शीशम है, महुआ है, आंवला है, चंदन है, ऐसे वृक्ष पाए जाते हैं। और टिक जो है एक मूल्यवान लकड़ी है, ठीक है। और ये भारत के अलावा म्यांमार में, म्यांमार में पाए जाते हैं, थाईलैंड में, इंडोनेशिया में, फिलीपींस में, लाओस देशों में पाए जाते हैं। तो ये आपका होगा उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन, ठीक है। अगला प्रश्न आपका देखते हैं, ठीक है, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। अगला प्रश्न है कि भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस एक में मैंग्रोव फॉरेस्ट, किस क्षेत्र में मैंग्रोव फॉरेस्ट, सदापर्णी वन और पर्णपाती वनों का संयोजन है, किस क्षेत्र में है? मतलब मैंग्रोव वन भी वहां पे मिल रहा है, ठीक है, और सदापर्णी वन भी और पर्णपाती, मतलब mangrove one, evergreen forest and deciduous forest. पर्णपाती क्या होता है? जो अपना पत्ता गिरा देते हैं पेड़, प्लांट्स, और सदापर्णी वन की जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है हमेशा हरा भरा रहता है, और मैंग्रोव वन जानते ही हैं। तो कहाँ पर ये मिलेगा? उत्तर तटीय आंध्र प्रदेश में, दक्षिण पश्चिम बंगाल में, दक्षिणी सौराष्ट्र में और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। तो ये कहाँ आपको मिलने वाला है? आंध्र प्रदेश में मिलेगा या बंगाल में मिलेगा आपको, या दक्षिणी सौराष्ट्र में मिलेगा, या अंडमान निकोबार द्वीप समूह। जल्दी जल्दी आप लोग आंसर करें फ्रेंड, संख्या बहुत ही कम है और पता नहीं क्यों तो इस चैनल में लोग मेरे को नहीं जान पा रहे हैं, ज़्यादा क्लासेस अभी नहीं हुई हैं, थोड़ा आप लोग इसको ज़्यादा शेयर वगैरह कर दिया करो। तो क्या होगा, जल्दी से आंसर बता दें इसका, इसका क्या आंसर होगा? विकास वर्मा जी ने बताया है अंडमान निकोबार, बिल्कुल सही बताया है विकास वर्मा जी। हाँ तो हाँ बिल्कुल अंडमान निकोबार द्वीप समूह होगा, ठीक है। इसका जो आंसर आपका होगा वो उत्तर तटीय आंध्र प्रदेश नहीं है, दक्षिण पश्चिम बंगाल भी नहीं है और दक्षिणी सौराष्ट्र भी नहीं है। तो ये जो आंसर इसका होगा वो आपका क्या होगा? आपका अंडमान निकोबार आइलैंड ग्रुप में यहाँ पर मैंग्रोव वन, सदापर्णी वन और पर्णपाती वन दोनों मिलते हैं। तो भारत के जो मैंग्रोव वन आपका फ्रेंड है वो आपका बंगाल की खाड़ी के तटीय प्रदेशों में, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्रा, तमिलनाडु, मन्नार की खाड़ी में, दूसरी ओर कच्छ में काठियावाड़, खंबात की खाड़ी के तटीय प्रदेशों में पाए जाते हैं और अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं। सदाबहार वन देश के उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहां वर्षा डेढ़ सौ सेंटीमीटर से अधिक होती है, डेढ़ सौ से दो सौ।
पर्णपाती वन 100 से 200 सेंटीमीटर वाले क्षेत्रों में पाए जाते हैं। क्योंकि अंडमान निकोबार द्वीप समूह एक उष्णकटिबंधीय ट्रॉपिकल एरिया है, तो यहाँ होने वाली मानसूनी वर्षा व्यापक तौर पर पर्णपाती वनों के लिए लाभकारी होती है। तो ये जो आपका आंसर होगा ये आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह आपका होगा, ठीक है। तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो आपका है एक उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है और यहाँ पर अंडमान में मैंग्रोव वन विश्व के प्रमुख मैंग्रोव वनों में से एक है, ठीक है। नीलम बिल्कुल डी। UPSC के लिए सब प्रीवियस क्वेश्चन का सबसे अच्छा बुक कौन सा है? सबसे अच्छा बुक आप ले सकते हैं अरिहंत का ले सकते हैं, ठीक है, और या तो फिर सतीश ब्रदर्स का आता है फ्रेंड, उसको ले सकते हैं, लेकिन अरिहंत का ले सकते हैं, अच्छा है, उसमें काफ़ी अच्छा दिया हुआ है। तो सारे प्रश्न उसमें आपको मिल जाएंगे और स्टेट से लेकर आपको आई UPSC के सारे क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। और बाकी मैं आपका कराने वाला हूं फ्रेंड, तो मैं इसमें आपको पूरा geography का 2020 तक, ठीक है, मतलब करीब करीब 10 साल के क्वेश्चन, 10 साल के आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन geography का पूरा करा दूंगा। उसके बाद पूरा इंडियन पॉलिटी करा दूंगा, उसके बाद फिर आपका इन्वायरमेंट का पूरा क्वेश्चन करा दूंगा फ्रेंड, और आपका इकोनॉमी का करा दूंगा क्वेश्चन, ठीक है। तो ये चार सेक्शन का मैं आपका पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा दूंगा अच्छे तरीके से। और संडे को मैं लेके आ रहा हूँ, कल भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही चलेगा। संडे को मैं लेके आ रहा हूँ फ्रेंड, संडे को मैं लेके आ रहा हूँ पूरा physical geography. तो physical geography एमसीक्यू के तहत करेंगे, ठीक है। physical geography जो आपका भौतिक भूगोल है एमसीक्यू के तहत करने वाले हैं, जिसमें जियोमॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन होगा, क्लाइमेट के क्वेश्चन होंगे, ओशनोग्राफी के होंगे, बायोज्योग्राफी के क्वेश्चन होंगे। उसके बाद रीजनल, वर्ल्ड रीजनल कराऊंगा, वर्ल्ड रीजनल कराऊंगा, तो सारी चीज़ों को बिल्कुल कराने वाला हूँ, ठीक है ना। और फिर आपका indian geography का है उसको भी कराऊंगा। तो दोनों तरह की चीज़ें हैं। सुबह में जो कल क्लास हमारी हो रही है वो indian geography की एमसीक्यू कराऊंगा, तो सुबह 7 बजे होता है, तो आप आ जाएंगे Unacademy स्पेशल में। तो फ्राइडे, सैटरडे और संडे दो दिन आपका indian geography का एमसीक्यू होगा। तो मैं जो Special Class में करा रहा हूँ, दो दिन पॉलिटी, दो दिन geography और दो दिन इन्वायरमेंट करा रहा हूँ एमसीक्यू। तो इससे क्या होगा कि आप कैसे प्रश्न पूछे जा रहे हैं उससे आपको मालूम चलेगा फ्रेंड। और अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित राज्यों पर विचार करें। निम्नलिखित राज्यों पर विचार करें, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और मिजोरम। तो उपयुक्त राज्यों में से किसमें उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदापर्णी वन होते हैं? ठीक है, तो ये कहाँ पर आपको मिलेंगे? अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश और मिजोरम। तो ये कहाँ आपको इस तरह का मिलने वाला है फ्रेंड? तो आपको आंसर देना है, ए होगा, बी होगा, सी, डी क्या होगा, इसके बारे में आपको देखना है। तो आप लोग सभी लोग इसमें आंसर करें।
तो अरुणाचल प्रदेश सदापर्णी वन और वेजिटेशन से आपका फॉरेस्ट से काफी क्वेश्चन रहते हैं, इसलिए आपको इसको अच्छे तरीके से आपको करने हैं। आहिद खान जी बिल्कुल गुड इवनिंग, पहले आ जाया करो शाम को छः बजे ज्वाइन करो। और टाइमिंग का थोड़ा प्रॉब्लम है, क्या स्टूडेंट्स कम आते हैं इसमें, तो इसका टाइमिंग थोड़ा चेंज करूंगा, सुबह ही कर लूंगा, ठीक है, या तो बारह बजे करूंगा या तो फिर एक बजे करूंगा, ठीक है, बारह बजे या एक बजे इसकी टाइमिंग करूंगा, ठीक है फ्रेंड। तो इसका आंसर क्या होगा? हम्म, और लोग भी जवाब दें, विभा ने सी बताया है, और लोग भी जवाब दें इसमें, सभी लोग बार शेयर कर दो भाई। तो इसका क्या आंसर होगा? सी आंसर बताया है, और भी लोग बताएं इसमें क्या आंसर होगा। उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदापर्णी वन मतलब ट्रॉपिकल मॉस्ट एवरग्रीन फॉरेस्ट, ठीक है, इसका आंसर ये हुआ। तो और लोग भी आंसर करें इसमें क्या होगा। इसका आंसर जो आपका बिल्कुल सही बताया है इन्होंने, सी आंसर होगा कि जहां पर अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम, ठीक है ना, तो ये अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम जो आपका है यहाँ पर है सो आपको उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदापर्णी वन मिलेंगे। और उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदाबहार वन वर्षा वनों का एक अनूठा उदाहरण है, ठीक है, एवरग्रीन फॉरेस्ट का, जहां पर 200 सेंटीमीटर से अधिक औसत वार्षिक वर्षा होती है और 22 डिग्री औसत तापमान से अधिक वाली जलवायु दशाएं में विकसित होती है यहाँ पर, ठीक है ना। हाँ, टाइम सर थोड़ा प्रॉब्लम है, आपके टाइम के साथ इंग्लिश क्लास चलता है, आपका आज का क्लास तेरह को लाइव शो हो रहा है इसलिए इतना हुआ लेट हुआ। हाँ, नहीं नहीं, तेरह को भी एक क्लास है हमारी, जैसे आज तो क्लास आपकी हुई है फ्रेंड, आज तो बारह को क्लास हुई है, ये दो नंबर है, पार्ट टू है, और तेरह को भी आपका पार्ट थ्री है, ठीक है ना, तेरह को भी क्या है, पार्ट थ्री आपका है, और चौदह को आपका क्या है, physical geography है, चौदह को आपका physical geography है, ठीक है ना। तो ये यहाँ पर विविध प्रजातियों के वन एक साथ पाए जाते हैं। भारत में जो वन है जहाँ पर 200 सेंटीमीटर से वर्षा अधिक होती है, तो अंडमान निकोबार है, वेस्टर्न घाट है, अन्नामलाई पहाड़ी है, असम है, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम में। और हिमाचल प्रदेश में क्या है, ये माउंटेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, यहाँ पर पर्वतीय वनस्पतियां पाई जाती हैं। अगला प्रश्न आपका है फ्रेंड, ये सब सब UPSC के क्वेश्चन हैं और नेचुरल वेजिटेशन से काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यदि आप हिमालय से होकर यात्रा करते हैं, एक सेकंड थोड़ा मैं कलर चेंज कर लूं, यदि आप हिमालय से, अगर आप हिमालय से होकर यात्रा करते हैं तो आपको निम्नलिखित में से किस प्लांट्स या किन प्लांट्स के जो प्राकृतिक रूप से उगते हुए दिखने की संभावना है, किस तरह की चीजें मिलेंगी आपको, ठीक है। तो आपका बांज, बुरुंस और चंदन, ठीक है, बांज है, बुरुंस है और चंदन है, तो किस तरह का आपको यहाँ पर दिखता है ये आपको बताना है फ्रेंड। ये प्रश्न आपका पूछा गया है। तो हिमालय से अगर यात्रा करते हैं तो आपको निम्नलिखित में से किस प्रकार के बांज, बुरुंस और चंदन, ये चीजें आपको दिखेंगी यहाँ पर, आपको बताना है इसमें। तो इसकी टाइमिंग मैं थोड़ा चेंज करूंगा, दो बजे के पहले ही रखूंगा, बिफोर टू पी एम रखूंगा इसको। और मंडे तक तो अब यही टाइमिंग रहेंगी, मंडे के बाद आफ्टर मंडे इसका टू पी एम या वन पी एम मैं इसका समय रखूंगा, ठीक है ना, या तो टू पी एम रखूंगा या तो वन पी एम रखूंगा, आपको बता दूंगा। तो सभी लोग इसका आंसर करें, क्या इसका आंसर होगा। इसका आंसर क्या होगा आपको बताना है। इसका आंसर जो होगा आपका ए होगा, ठीक है, इसका ए आंसर होगा, बांज और बुरुंस, ठीक है, बांज और बुरुंस आपको देखने को मिलेगा। और हिमालय का विस्तार जो देखिएगा, हिमालय का विस्तार मुख्यतः भारत के जे एंड के में, उत्तराखंड में, हिमाचल, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, अरुणाचल प्रदेश में है। और ऊंचाई बढ़ने के साथ हिमालय में उष्णकटिबंधीय वनों से लेकर टुंड्रा वन पाई जाने वाली प्राकृतिक वनस्पतियां पाई जाती है, सब पढ़ाया जा चुका है। हिमालय के आज जो गिरिपथ क्षेत्र में फुटहिल्स में पर्णपाती वन पाया जाता है, डेसिडुअस फॉरेस्ट। और इसके बाद एक हज़ार से दो हज़ार की मीटर की ऊंचाई पर आर्द्र शीतोष्ण कटिबंधीय प्रकार के वन पाए जाते हैं। उत्तर पूर्वी भारत के उच्चतर पहाड़ी श्रृंखला और पश्चिम बंगाल और उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में चौड़े पत्ते वाले बांज बांज और चेस्टनट जैसे सदाबहार वन पाए जाते हैं। 3000 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर सिल्वर फर, जूनिपर, पाइन, ठीक है, बर्च और बुरुंस आदि वृक्ष मिलते हैं। और चंदन के वृक्ष हिमालय में प्राकृतिक रूप से नहीं पाए जाते हैं, अपितु ये वृक्ष जो है भारत के प्रायद्वीपीय भाग में उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन में पाए जाते हैं। तो मैंने पूरा इसको अच्छे तरीके से करा रखा है आप लोगों को, वहां से आप इसको देख सकते हैं। तो इसका जो आंसर आपका होगा फ्रेंड वो आपका क्या होगा, ए आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं आप। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में ऐसी सर्वोपयुक्त जलवायु विषयक स्थितियां उपलब्ध है जिसमें न्यूनतम लागत से ऑर्किड, ऑर्किड की विविध किस्मों की खेती हो सकती है और वह इस क्षेत्र में निर्यात उन्मुख उद्योग विकसित कर सकता है। तो ऑर्किड जो आपका है, तो ऑर्किड की खेती कहाँ पर होती है? आंध्र प्रदेश, अरुणाचल, ठीक है, मध्य प्रदेश और आपका उत्तर प्रदेश। तो इसमें आपको देखना है इसका कहाँ पर आपका होगा ऑर्किड। तो ये प्रश्न जो आपका पूछा गया है सब नेचुरल वेजिटेशन से है। तो निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में ऐसी जलवायु स्थितियां उपलब्ध हैं जिसमें मिनिमम इनपुट से, न्यूनतम लागत से ऑर्किड की बहुत सारे प्रकार की किस्म की खेती हो सकती है और ये एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री विकसित हो सकता है। तो आंध्रा है, अरुणाचल है, मध्य प्रदेश है और उत्तर प्रदेश है। तो सब लोग आपका, सब लोग इसका आंसर करें, इसमें क्या इसका आंसर होगा। तो इसमें क्या आंसर होगा सभी लोग जल्दी से करें। ऑर्किड का क्षेत्र कौन सा आपका है? आंध्रा है, अरुणाचल है, सारे upsc के क्वेश्चन हैं, सारे upsc के क्वेश्चन हैं। इसमें आप लोग आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश। तो थोड़ा जल्दी जल्दी आप लोग जवाब दें, फटाफट जवाब दो आप लोग। तो आप लोगों ने जवाब मैं, मैं खुद ही बता दे रहा हूँ। देखो इसका जो आंसर आपका होगा, क्योंकि इतना समय एक ही क्वेश्चन पे देंगे तो दिक्कत है। अरुणाचल प्रदेश इसका आंसर होगा फ्रेंड। इसका जो आंसर आपका होगा वो अरुणाचल प्रदेश होगा। और ऑर्किड जो आपका है, ऑर्किड एक रंगीन एवं रंगीन एवं मनमोहक पुष्पीय पौधा है, ठीक है। और विश्व में यह हिमनदों के सिवाय सभी महाद्वीपों में पाया जाता है। तो ऑर्किड जो आपका है एक कलरफुल होता है और काफी अट्रैक्टिव फ्लावर है और यह विश्व में जहां पर ग्लेशियर है उसको छोड़कर सभी महाद्वीपों में, कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। ऑर्किड का प्रयोग जो मुख्य रूप से परफ्यूम बनाने में, किसमें? परफ्यूम बनाने में, फूलों की खेती, व्यापार, सजावट के रूप में, खाद्य के रूप में, परंपरागत दवाइयों के निर्माण में किया जाता है। और ऑर्किड की खेती भारत के उत्तर पूर्वी जलवायु क्षेत्रों में की जाती है। ठीक है, बिल्कुल विभाग बी होगा, उत्तर पूर्वी जलवायु क्षेत्रों में की जाती है। और ऑर्किड की खेती विश्व स्तर पर, वर्ल्ड लेवल पर अति आर्द्रता वाले उष्ण क्षेत्रों में की जाती है। और भारत में फूलों की खेती का नाइन परसेंट जो है, भारत में फूलों की खेती का नाइन परसेंट इन्हीं ऑर्किड से प्राप्त होता है। और अरुणाचल, सिक्किम, हिमाचल प्रदेश ऑर्किड की कृषि के लिए क्या है, काफी उपयुक्त है। तो कौन कौन सा, कौन कौन सा हो जाएगा? अरुणाचल प्रदेश आपका है, उसके बाद फिर आपका सिक्किम है और आपका क्या है, हिमाचल प्रदेश है। तो ये सारे एरिया जो आपके हैं ये आपका इंपॉर्टेंट है। अगला आपका फ्रेंड है कि दो हज़ार चार, ठीक है, दो हज़ार चार की सुनामी, दो हज़ार चार में सुनामी आया था इंडियन ओशन में। दो हज़ार चार की सुनामी ने लोगों को यह महसूस करा दिया कि गरान, गरान जो होता है वो मैंग्रोव होता है। गरान मतलब क्या होता है? मैंग्रोव। तो गरान तटीय आपदाओं के विरुद्ध विश्वसनीय सुरक्षा बाड़े का कार्य कर सकते हैं। गरान बाड़े के रूप में किस प्रकार कार्य करता है? मतलब मैंग्रोव, गरान मतलब क्या होता है? मैंग्रोव, ठीक है ना। तो गरान जो आपका है तो ए आपका है, ए है, बी है, सी है, डी है। ए में क्या है? गरान अनूप होने से समुद्र एवं मानव बस्तियों के बीच एक ऐसा बड़ा क्षेत्र खड़ा हो जाता है जो जहां लोग न तो रहते हैं और न जाते हैं। गरान भोजन और औषधि दोनों प्रदान करते हैं जिनकी प्राकृतिक आपदा पर लोगों को जरूरत पड़ती है। गरान के वृक्ष घने वितान लंबे वृक्ष होते हैं जो चक्रवात सुनामी के समय उत्तम सुरक्षा प्रदान करते हैं। तो ये जो आपका होगा इसमें क्या इसका आंसर होगा आप लोग को देखना है। तो इसमें आपका चार ऑप्शन है ए बी सी डी। तो प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि तूफान के समय मतलब जो सुनामी का, सुनामी जब आता है तो कैसे ये रक्षा करता है, तो ए बी सी डी में आपको बताना है, ठीक है। इसका क्या आंसर होगा जल्दी से बता दें आप लोग, ए बी सी डी में क्या आंसर होगा।
आप लोग आंसर नहीं दे रहे हो, ज्यादा तो हो नहीं, दो तीन ही लोग हो, कोई बात नहीं, मैं इसका आंसर बता देता हूं आपको फ्रेंड। इसका डी आंसर होगा, ठीक है। गरान के जो वृक्ष हैं अपनी सघन जड़ों के कारण तूफान और ज्वार भाटे से नहीं उखड़ते हैं। तो मैंग्रोव के जो वृक्ष होते हैं अपनी सघन जड़ों के कारण तूफान और ज्वार भाटा से नहीं उखड़ते हैं। तो ये इसका आंसर होगा। और गरान मतलब क्या हो गया? मैंग्रोव, ठीक है ना। गरान मतलब क्या हो गया? मैंग्रोव। और लवणीय जल की एक तटीय वनस्पति है, इसमें सुंदरी, मैंग्रोव, कच्छ वनस्पति एवं ज्वारीय वनस्पति आदि नामों से जाना जाता है। जैसे वेस्ट बंगाल में क्या बोलते हैं? सुंदरवन, तो सुंदरी वृक्ष पाया जाता है वहां पर। ये हैलोफाइट्स होते हैं, ठीक है ना। ये क्या होगा फ्रेंड? हैलोफाइट्स होगा, बिल्कुल डी आंसर होगा। हैलोफाइट्स होता है फ्रेंड। हैलोफाइट्स कैसे वनस्पति को बोलते हैं? जो लवणीय मृदा में, लवणीय दशाएं में जो वृक्ष उगते हैं। और सुंदरवन के जो प्रसिद्ध डेल्टा प्रदेश में सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं, इसी कारण सुंदरवन बोलते हैं, जिससे ठोस एवं टिकाऊ इमारती लकड़ी प्राप्त की जाती है। और मैंग्रोव वनस्पतियों की जड़ें जो हैं गहरी और बहुत सारा ब्रांचेज इसमें होता है। वृक्ष की ऊंचाई कम होती है। चक्रवात, सुनामी तथा ऊंची सागरीय लहरों के आगमन के दौरान भी ये वनस्पतियां अपनी जड़ों से नहीं उखड़ती हैं। तो ये इसका आंसर होगा, डी आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है आपका कृषि मृदाओं के संदर्भ में, ठीक है। कृषि मृदाओं के संदर्भ में मतलब जो एग्रीकल्चर सॉइल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। क्या होगा इसमें? कृषि मृदाओं के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो पहला क्या है? मृदा में कार्बनिक पदार्थ का उच्च अंश इसकी जल धारण क्षमता को प्रबल रूप से कम करता है। गंधक चक्र मतलब जो सल्फर साइकिल में मृदा की कोई भूमिका नहीं होती है। और कुछ समयावधि तक सिंचाई कुछ कृषि भूमियों के लवणीभवन में योगदान कर सकती है। तो क्या इसका आंसर होगा आपको बताना है, कौन सा सही है आपका। मृदा में कार्बनिक पदार्थ का उच्च अंश इसकी जल धारण क्षमता को प्रबल रूप से कम करता है, क्या सही है? दूसरा, सल्फर चक्र में मृदा की कोई भूमिका नहीं होती है। और उसके बाद है कुछ समयावधि तक सिंचाई कुछ कृषि भूमियों के लवणीभवन में योगदान कर सकती है। तो इसका क्या आंसर होगा आप लोग को बताना है फ्रेंड। तो इसका क्या आंसर होगा आप लोग को बताना होगा, जल्दी बताओ।
इसका आपका आंसर जो आपका होगा डी आंसर, डी आंसर इसका नहीं होगा, इसका बी आंसर होगा, ठीक है। और केवल तीन सही है। कुछ समयावधि तक सिंचाई कुछ कृषि भूमियों के लवणीभवन में योगदान कर सकती है, ठीक है ना। और ये दोनों क्या है आपका, ये दोनों आपका गलत है फ्रेंड। तो इसमें अंतर्गत आपका मृदा में जो आपका है, एक सेकेंड, तो मृदा में कार्बनिक पदार्थ का उच्च अंश इसकी जल धारण क्षमता को प्रबल रूप से कम करता है, यह कथन सही नहीं है, क्योंकि कार्बनिक पदार्थों की उच्च मात्रा से मृदा की जल धारण क्षमता बढ़ जाती है। तो ये पहला स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, कि मृदा में कार्बनिक पदार्थ का उच्च अंश इसकी जल धारण क्षमता को प्रबल रूप से कम करता है, और यह कथन सही नहीं है क्योंकि कार्बनिक पदार्थों की उच्च मात्रा से मृदा की जल धारण क्षमता बढ़ जाती है। और दूसरे विकल्प में दिया गया है कि गंधक चक्र में मृदा की कोई भूमिका नहीं होती, यह कथन भी सही नहीं है क्योंकि गंधक का विशाल भंडार मृदा तथा अवसादों के भीतर है, जहां यह कार्बनिक रूप से कोयले, तेल और पिट के रूप में पाया जाता है, ठीक है। इसी तरह अकार्बनिक निक्षेपों, पायराइट चट्टान एवं सल्फर चट्टानों में सल्फेट, सल्फाइड और कार्बनिक सल्फर के रूप में पाया जाता है। तो ये आपका इसका तीसरा जो स्टेटमेंट है वो सही है। अगला प्रश्न आपका फ्रेंड है, अगला प्रश्न को देखिएगा कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। राष्ट्रव्यापी मृदा स्वास्थ्य card scheme, soil health card scheme का उद्देश्य क्या है? तो ये नेशन वाइड जो आपका है मृदा स्वास्थ्य card scheme, soil health card scheme का उद्देश्य क्या है? एक दो तीन आपका इसके बारे में आपको बताना है। तीन स्टेटमेंट है। पहला है सिंचित कृषि योग्य क्षेत्र का विस्तार करना। दूसरा है मृदा गुणवत्ता के आधार पर किसानों को दिए जाने वाले ऋण की मात्रा के आकलन में बैंकों को समर्थ बनाना। और तीसरा है कृषि भूमि में उर्वरकों के अति उपयोग को रोकना। ठीक है, तो ये क्या होगा तीनों का, इसको आपको बताना है। तो क्या है ये मृदा स्वास्थ्य card scheme, soil health card scheme का उद्देश्य क्या है? जल्दी बता दें क्या होगा आंसर आप लोग जल्दी से, इसका क्या आंसर होगा जल्दी बता दें, इसका क्या आंसर होगा? बी आंसर बता रहे हैं।
ठीक है, इसका जो आंसर आपका होगा बिल्कुल, हाँ, कौन सा सही है, तो इसका जो आंसर आपका होगा फ्रेंड वो बिल्कुल बी है, सही बताया विभा आहिद, ठीक है, बी ही आंसर होगा, तो इसका बी आंसर होगा मेरे भाई। और ये जो स्टेटमेंट आपका है कि कृषि भूमि में उर्वरकों के अति उपयोग को रोकना, ठीक है, तो ये आपका सही है। जो सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम है जो नेशन वाइड है, इसका ये स्टेटमेंट कृषि भूमि में उर्वरकों के अति उपयोग को रोकना, बिल्कुल ये सही है, ठीक है ना, थर्टी का बी बिल्कुल सही बताया। तो मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत सभी राज्यों, संघ शासित प्रदेशों में सभी खेतों की प्रजनन क्षमता का मूल्यांकन करने तथा दो साल के चक्र में किसानों को नियमित रूप से मिट्टी के स्वास्थ्य कार्ड जारी करने के लिए की गई है। और इसका ऋण की मात्रा के आकलन में बैंकों को समर्थ बनाने से कोई संबंध नहीं है, ठीक है ना। अगला प्रश्न आपका फ्रेंड है कि भारत में मृदा अपक्षय, ठीक है, क्या है भारत में मृदा अपक्षय? तो भारत में जो मृदा अपक्षय है ये समस्या निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? वेदिका कृषि से, वनोन्मूलन से और उष्णकटिबंधीय जलवायु से। ये मैंने Unacademy के Special Class में मैंने कराया था, 2014-15 में हुआ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड इसमें तो वेदिका कृषि, मृदा अपक्षय समस्या निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? वेदिका कृषि से संबंधित है, ठीक है, या वनोन्मूलन से संबंधित है, या उष्णकटिबंधीय जलवायु से संबंधित है। तो आपको ये बताना है क्या होगा, जल्दी से आंसर बता दें आप लोग। और ये मैंने आपको कराया भी है फ्रेंड, आपको याद होगा, तो मैंने इसको कराया भी था Unacademy के Special Class में ये क्वेश्चन एक आया था, इसको आप देख सकते हैं। थर्टी वन का ए मृदा अपक्षय से है, तो मृदा अपक्षय सॉइल इरोजन से संबंधित आपका फ्रेंड है, तो इसमें आप इसको देख सकते हैं। इसका जो आंसर आपका होगा, इसका आंसर आपका क्या है मैं आपको बता दूं, इसका बी आंसर होगा। क्या होगा? इसका बी आंसर होगा। कोई बात नहीं ओम प्रकाश जी जुड़ जाओ अभी। तो केवल दो इसका आंसर होगा, मतलब वनोन्मूलन, मतलब डिफॉरेस्टेशन, वनों को काटेंगे तो क्या होगा, मृदा का अपक्षय होगा। और वेदिका कृषि क्या है? वेदिका कृषि तो सीढ़ीनुमा कृषि है, ठीक है। और ऐसी प्रणाली जो है ढाल युक्त भूमि में, ठीक है, कंटूर लाइन के सहारे भूमि का समतलीकरण कर वेदिकाओं का टेरिस का निर्माण, सीढ़ी का निर्माण, सीढ़ीदार कृषि की जाती है, सोपानी कृषि बोलते हैं। तो यह तो मृदा को, मृदा के अपरदन को रोकता है, मृदा संरक्षण के उपाय हैं वेदिका कृषि। बट वनोन्मूलन क्या है? ये मृदा अपरदन, अगर ज्यादा फॉरेस्ट का को कट करेंगे तो क्या होगा, मृदा जो फॉरेस्ट, जो पेड़ होता है वो क्या करता है, मिट्टी को बांधे रखता है। और अगर फॉरेस्ट नहीं होगा तो क्या होगा, जैसे ज़्यादा वर्षा होगी तो उसका अपरदन होने लगेगा या वायु के द्वारा अपरदन होगा। तो जो डिफॉरेस्टेशन है ये मृदा अपरदन को बढ़ावा देता है, सॉइल इरोजन को बढ़ावा देता है। वृक्षों की जड़ें जो हैं मृदा को बांध कर रखती हैं। अत्यधिक वर्षा एवं प्रवाह तेज हवा की स्थिति में क्या होता है, ऊपरी मृदा को उड़ा ले जाती है। लेकिन तो ये चीजें हैं। और उष्णकटिबंधीय जलवायु जो है इसमें उच्च तापमान पाया जाता है, यहाँ उच्च वर्षा होती है जिससे इन प्रदेशों में सघन वनों का विकास होता है। इस क्षेत्र में मृदा अपरदन के लिए स्थानांतरण कृषि, वनोन्मूलन एवं अन्य मानवीय गतिविधियां जिम्मेदार हैं, न कि उष्णकटिबंधीय जलवायु। तो आपका क्या हो जाएगा, वनोन्मूलन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं फ्रेंड, तो ये मैंने आपको बता ही दिया। अगला है कि जो भारत की जो लेटराइट मिट्टी है, भारत की लेटराइट सॉइल जो है, भारत की लेटराइट मिट्टियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? तो भारत के जो लेटराइट मिट्टियां हैं, जो लेटराइट सॉइल के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? इसमें क्या होगा, वे साधारणतः लाल रंग की होती हैं, उसमें नाइट्रोजन पोटास से समृद्ध होती है, उनका राजस्थान और उत्तर प्रदेश में अच्छा विकास हुआ है, इन मिट्टियों में टेपियोका और काजू की अच्छी उपज होती है। तो ये चार स्टेटमेंट आपका है लेटराइट सॉइल के बारे में आपको बताना है, तो कौन सा इसमें सही है। और ये प्रश्न भी मैंने करा रखा है आपको, ठीक है ना। निर्मल सेठ जी आपने बी बताया था, हाँ आपने बी बताया था, बहुत ही अच्छा। उसके बाद हाँ विभा आपने इसका बी आंसर बताया। देखो इसका जो आंसर आपका है तो इसमें आपको ए बी सी डी नहीं दिख रहा होगा, तो सी में कि मैं आपको बता दूं क्या है, सी में आपका एक और चार है, ठीक है, और डी में आपका जो है, और डी में है दो और तीन है, टू एंड थ्री है। तो सी में आपका हो जाएगा एक और चार, और डी में क्या हो जाएगा दो एंड तीन। तो बत्तीस का क्या हो जाएगा, बत्तीस का जल्दी से बताएं और लोग भी बताएं क्या होगा भारत के लेटराइट सॉइल के बारे में। तो इसमें पहला ऑप्शन क्या है, ए एक और एक दो और तीन, दूसरा है दो तीन और चार, चौथा है एक और चार, और डी का क्या हो जाएगा दो और तीन। तो जल्दी से बताएं और लोग भी जवाब दें इसमें क्या होगा। लेटराइट सॉइल के बारे में पूरा पढ़ा चुके हैं, लेटराइट सॉइल क्या है, ठीक है ना, आपको याद होगा। तो लेटराइट सॉइल के बारे में बताया जा चुका है कि लेटराइट सॉइल क्या होता है, तो जल्दी से आप लोग इसका जवाब दे दें, ठीक है ना।
तो इसका ए आंसर नहीं होगा मेरे भाई, इसका आंसर होगा सी, एक और चार होगा, एक और चार होगा, सी इसका आंसर होगा, एक एंड चार। ये लाल रंग की होती है लेटराइट सॉइल, और नाइट्रोजन पोटास में समृद्ध नहीं होती है ये, और इनका राजस्थान और उत्तर प्रदेश में अच्छा विकास हुआ है, दोनों गलत है। ये दोनों स्टेटमेंट क्या है आपका, गलत है। और इन मिट्टियों में टेपियोका और काजू की अच्छी उपज होती है, तो ये सही है। लेटराइट मृदा जो आपका है, हाँ लेटराइट मृदा जो आपका है, उच्च तापमान, आहिद खान जी बिल्कुल सही बोला आपने, उच्च तापमान और भारी वर्षा के क्षेत्रों में विकसित होती है। जो लेटराइट सॉइल है वो कहाँ पर विकसित होगी, जहाँ पर हाई टेम्परेचर है, जहाँ पर हैवी रेन है। और ये सॉइल जो है उष्ण कटिबंधीय वर्षा, जहाँ पर ट्रॉपिकल रेन है, जहाँ पर ह्यूमिडिटी है, जहाँ पर शुष्क ऋतुओं की बारंबारता के कारण लीचिंग प्रोसेस होता है। लीचिंग मतलब क्या होता है, निक्षालन। अधिक वर्षा होने के कारण क्या होता है कि इससे जो मिनरल्स होते हैं, जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, वो बह कर चले जाते हैं नीचे, तो निक्षालन का परिणाम है। और वर्षा के साथ चूना और सिलिका तो निक्षालित हो जाते हैं, मतलब चूल, मतलब लाइम और सिलिका का लीचिंग हो जाता है, लेकिन लोहे के ऑक्साइड और एल्युमिनियम के यौगिक जो हैं ये सॉइल में रह जाते हैं। ठीक है, आयरन ऑक्साइड एंड एल्युमिनियम जो है, एल्युमिनियम के जो कंपाउंड होते हैं सॉइल में रह जाते हैं, और लोहे के ऑक्साइड के अधिकता के कारण इसका रेड, इसका कलर रेड होता है। इसको ब्रिक सॉइल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ब्रिक सॉइल, क्योंकि इससे ईंटें बनाई जाती हैं। और लेटराइट मृदा में, लेटराइट सॉइल में जो जैव पदार्थ है, नाइट्रोजन, पोटास, फास्फेट और कैल्शियम की कमी होती है। जैव पदार्थ की कमी होती है, नाइट्रोजन की कमी होती है, पोटास की, फॉस्फेट, कैल्शियम की कमी होती है, और लौह ऑक्साइड और एल्युमिनियम ऑक्साइड की अधिकता होती है इसमें। लेटराइट मृदाओं का विकास मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय पठार के क्षेत्रों में हुआ है, पश्चिमी घाट में हुआ है, पूर्वी घाट, राजमहल की पहाड़ी, सतपुड़ा, विंध्यन शिखर पे हुआ है, और उत्तर प्रदेश और राजस्थान में इस प्रकार की मिट्टी नहीं पाई जाती है। तमिलनाडु में, आंध्रा में, केरल में काजू, टेपियोका, मसाले आदि की खेती के लिए मृदाएं जो हैं उपयुक्त हैं। तो ये आपका सही होगा। अगला प्रश्न है फ्रेंड, भू संरक्षण, ठीक है, भू संरक्षण की परिरेखा बंधन विधि का प्रयोग कहाँ के लिए होता है? ठीक है, तो इसमें इसको देख सकते हैं, ये जो प्रश्न आपका पूछा गया है, भू संरक्षण की परिरेखा बंधन विधि। परिरेखा बंधन आपका जो होता है, इसका क्या मतलब होता है, इसको आपको देखना है। ठीक है, कंटूर फार्मिंग बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, कंटूर फार्मिंग। हम्म, हाँ बिल्कुल लोहा ऑक्साइड होता है, कंटूर फार्मिंग। तो ये प्रश्न को देखिएगा, भू संरक्षण करने के लिए मतलब मृदा अपरदन को रोकने के लिए परिरेखा बंधन विधि, क्या बोलते हैं इसको, कंटूर बीडिंग बोलते हैं, कंटूर बीडिंग।
कंटूर बडिंग बोलते हैं, कंटूर समुच्च बांध निर्माण, कंटूर फार्मिंग बोलते हैं, कंटूर फार्मिंग। तो इसका क्या आंसर होगा आप लोग को देखना है। तो इस प्रश्न में आपको दिक्कत होगा तो कोशिश करें इसका क्या आंसर होगा फ्रेंड, इसका क्या आंसर होगा थोड़ा आप लोग कोशिश करें। आज संख्या बहुत ही कम है, बड़ा डिमोटिवेशन हो जाता है, ठीक है ना। लोगों को शायद टाइम से प्रॉब्लम है, क्या है। तो इसका जो आंसर होगा मैं आपको बता देता हूँ, हाँ कोशिश करें आप लोग क्या इसका आंसर होगा। डी आंसर होगा। विभा ने डी आंसर बताया, बिल्कुल सही है। इसका जो है कोई भी इसका ये आंसर होगा, कोई कोई भी स्टेटमेंट जो है सही नहीं है और इसका डी आंसर होगा फ्रेंड, ठीक है ना। तो समुच्च बांध निर्माण को कंटूर जुताई या कंटूर कृषि या कंटूर फार्मिंग के नाम से जानते हैं, बिल्कुल डी होगा मनोज कुमार जी। और यह मृदा संरक्षण, soil erosion sorry soil conservation के लिए क्या है, एक एग्रीकल्चर टूल्स है। और किसी ढाल युक्त भूमि पर उसके समुच्च रेखाओं पर वृक्ष लगाकर पत्थरों को रखकर अवरोध उत्पन्न किया जाता है। और ये समुच्च अवरोध भारी वर्षा के दौरान और नालिकाएं के निर्माण एवं परत अपरदन को क्या करता है, रोकता है, जो कि मृदा अपरदन के प्रमुख कारण, ठीक है ना। तो बिल्कुल ये चीजें होंगी और आपने इसको पढ़ा होगा अच्छे तरीके से। इस तरह के प्रश्न हमेशा सब UPSC के क्वेश्चन आपके हैं। अगला आपका फ्रेंड है कि निम्नलिखित में से कौन सा मृदा में नाइट्रोजन को बढ़ाता है, ठीक है, कौन सा मृदा में, सॉइल में नाइट्रोजन की मात्रा को बढ़ाता है, ठीक है। तो मृदा में नाइट्रोजन की मात्रा कैसे बढ़ती है? जंतुओं द्वारा यूरिया का उत्सर्जन करना, ठीक है, और दूसरा है मनुष्यों द्वारा कोयले को जलाना, तीसरा है वनस्पति की मृत्यु। तो ये कैसे होता है फ्रेंड आपका, ये UPSC के क्वेश्चन है तो ये प्रश्न पूछे गए हैं, तो आपको इसको देखना होगा कैसे होता है ये। तो कौन से मृदा में, सॉइल में नाइट्रोजन की मात्रा को बढ़ाता है? जंतुओं द्वारा यूरिया का उत्सर्जन, मनुष्यों द्वारा कोयले को जलाना और वनस्पति की मृत्यु। तो इसमें क्या आंसर होगा आप लोग जल्द से जवाब दे दें, इसका क्या आंसर होगा।
तो इसका जो आंसर आपका होगा my friend, जल्दी कोशिश करें, 34 का डी, 34 का डी तो इसका आंसर नहीं है, इसका सी आंसर होगा फ्रेंड। जंतुओं द्वारा यूरिया का उत्सर्जन और वनस्पति की मृत्यु, ठीक है ना, तो ये इसका आंसर होगा, जंतुओं द्वारा यूरिया का उत्सर्जन और वनस्पति की मृत्यु, तो ये आपका इसका आंसर होगा। और नाइट्रोजन चक्र के अंतर्गत मृदा में नाइट्रोजन की मात्रा जंतुओं द्वारा यूरिया के उत्सर्जन तथा वनस्पति की मृत्यु से बढ़ती है। और कोयले के जलने से वातावरण में नाइट्रोजन के ऑक्साइड का उत्सर्जन होता है। यह नाइट्रोजन सीधे मृदा में नहीं पहुंच पाता है। क्या होता है? सीधे मृदा में यह नहीं पहुंचता है। तो ध्यान रखिएगा, नाइट्रोजन चक्र के अंतर्गत मृदा में नाइट्रोजन की मात्रा जंतुओं द्वारा यूरिया के उत्सर्जन तथा वनस्पति की मृत्यु से बढ़ती है। अगला प्रश्न आपका फ्रेंड है कि मृदा का लवणीभवन मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से पीछे नमक और खनिजों से जो उत्पन्न होता है, सिंचित भूमि पर भूमि पर लवणीभवन का क्या प्रभाव पड़ता है? मतलब कोई भी एग्रीकल्चर लैंड है तो एग्रीकल्चर लैंड पर जो मतलब साल्ट का बढ़ रहा है फ्रेंड, तो कैसे बढ़ेगा इसके बारे में आपको बताना है। तो यह फसलों के उत्पादन में अत्यधिक वृद्धि लाता है, ठीक है। दूसरा, यह कुछ मृदाओं को अपारगम्य बना देता है, यह अंडरग्राउंड वाटर को ऊपर ले आता है, यह मृदा के वायु अवकाशों को जल से भर देता है। तो क्या होगा, जहां पर मृदा का मृदा का लवणीभवन मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से क्या होता है, इसमें आपको देखना है। क्या इसका आंसर होगा? ए है, बी है, सी है, डी है, ये आपको बताना है। ए है, बी है, सी है, डी है, इसका क्या आंसर होगा? मंडे से ऑप्शनल भी आपका स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड। 35 का बी आंसर है, ठीक है, ये बिल्कुल सही आंसर आपने बताया है, ये आपका बी आंसर होगा। यह कुछ मृदाओं को अपारगम्य बना देता है, ठीक है ना मनोज कुमार जी, ए नहीं बी होगा, ठीक है। यह कुछ मृदाओं को अपारगम्य बना देता है क्योंकि साल्ट का लेयर हो जाता है। क्या हो जाता है? साल्ट का लेयर हो जाता है। तो साल्ट के लेयर होने के कारण क्या होता है? साल्ट का साल्ट के लेयर होने के कारण क्या होता है फ्रेंड, कि ये सॉइल जो है ये अपारगम्य हो जाता है। क्लियर है ना? तो बी आंसर होगा बिल्कुल आहिद खान जी, और ओम प्रकाश बिल्कुल बी होगा। तो मृदा में सॉइल में लवणीयता जो सैलिनिटी की समस्या है उन क्षेत्रों में होती है जहां पर वाष्पीकरण की दर, मतलब जहां पर एवेपोरेशन की दर वर्षा दर से अधिक होती है।
और ऐसी स्थिति में कैपिलरी एक्शन होता है। क्या होता है? केशिका क्रिया, कैपिलरी एक्शन द्वारा मृदा में, सॉइल में जो उपस्थित सोडियम है, कैल्शियम है और मैग्नीज के जो साल्ट हैं, वो क्षारीय तत्वों का जल के साथ सतह पर आगमन होता है। इस दौरान जल का वाष्पीकरण हो जाता है और सोडियम युक्त सभी लवण मृदा की ऊपरी परत पर छूट कर लवण की एक परत के रूप में जमा हो जाते हैं। यह संपूर्ण प्रक्रिया जो है मृदा का लवणीभवन कहलाता है। ये संपूर्ण प्रक्रिया जो है क्या कहलाता है? मृदा का लवणीभवन, लवणीभवन कहलाता है। और लवणीभवन होने से मृदा अपारगम्य हो जाती है। इस प्रकार की लवणीय एवं क्षारीय मृदाएं कृषि कार्यों के लिए अप्रोप्रिएट उपयुक्त नहीं होती हैं। और भारत के नहरों द्वारा अति सिंचित भागों में मृदा के लवणीभवन की समस्या आम है, इसे हरियाणा वगैरह के क्षेत्रों में, ठीक है ना। तो ये आपका प्रश्न है। अगला देखिए, भारत के अभी फोर्टी क्वेश्चन तक करेंगे फ्रेंड। भारत के पिछले पांच वर्षों में खरीफ की फसलों की खेती के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक है ना। तो भारत के पिछले पांच वर्षों में, भारत के पिछले पांच वर्षों में खरीफ की फसलों की खेती के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। धान की खेती के अंतर्गत क्षेत्र अधिकतम है, ज्वार की खेती के अंतर्गत क्षेत्र तिलहनों की खेती के अंतर्गत क्षेत्र की तुलना में अधिक है, कपास की खेती का क्षेत्र गन्ने की खेती के क्षेत्र की तुलना में अधिक है, गन्ने की खेती के अंतर्गत क्षेत्र निरंतर घटा है। तो क्या होगा इसका? बिल्कुल स्वागत है सागर सोनी। तो एक दो तीन चार स्टेटमेंट है इसका, इसमें क्या आंसर होगा आप लोग को बताना है। तो जल्दी बताएं फ्रेंड आपका इसमें क्या आंसर होगा। और एग्रीकल्चर से काफी क्वेश्चन पूछा जा रहा है। पिछले 2020 में जो एग्जाम हुआ उसमें एग्रीकल्चर के बहुत सारे प्रश्न पूछे गए। तो मैं geography में आपका पूरा physical geography, पूरा वर्ल्ड geography, पूरा indian geography का एमसीक्यू कराऊंगा फ्राइडे सैटरडे संडे को फ्रेंड। और मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे ये चार दिन आपको स्टडी कराऊंगा, जिसमें आपका दो दिन वर्ल्ड geography हो जाएगा, एक दिन physical geography और एक दिन indian geography, और फ्राइडे सैटरडे संडे आपका एमसीक्यू हो जाएगा। और सुबह भी आपको सात बजे Unacademy स्पेशल पे क्लासेस चल रही है, जिसमें दो दिन पॉलिटी, दो दिन इन्वायरमेंट और दो दिन आपका geography का एमसीक्यू मिल रहा है आपको। तो बिल्कुल ये करते रहें, काफी फायदा होगा आपका। तो इसमें क्या आंसर होगा फ्रेंड, आप इसको देख सकते हैं। इसमें क्या आंसर होगा आपको बताना है। और ये उस समय जो प्रश्न पूछा गया था तो उसके अकॉर्डिंग, और ये जो क्वेश्चन आपका बता दूं फ्रेंड, ये जो क्वेश्चन पूछा गया है ये 2019 का क्वेश्चन है UPSC, तो 2019 का ये प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। तो इसका जो आंसर आपका होगा वो आपका ए इसका आंसर होगा फ्रेंड, इसका ए आंसर है, ठीक है, एक और तीन ये आंसर है। धान की खेती के अंतर्गत क्षेत्र अधिकतम है और कपास की खेती का क्षेत्र गन्ने की खेती के क्षेत्र की तुलना में अधिक है, और ये दो स्टेटमेंट आपका क्या है, गलत। तो ये आपका स्टेटमेंट एक और चार जो आपका स्टेटमेंट है, एक और तीन जो स्टेटमेंट आपका है वो आपका सही है, और एक और चार जो आपका है वो गलत है। हाँ, आप मेरे मनोज कुमार जी, आप मेरे से टेलीग्राम पे जुड़ जाएं, तो मेरा टेलीग्राम का जो चैनल है मैं आपको बता दूं, हाँ, इससे आप जुड़ जाएं टेलीग्राम पर, तो आपको, ठीक है, आपको सारी जानकारियां मिल जाएंगी, तो इससे आप जुड़ जाएं। तो हम्म, इसके अंतर्गत मैंने आपको बता दिया। अगला आपका है फ्रेंड कि भारतीय कृषि में परिस्थितियों के संदर्भ में संरक्षण कृषि की संकल्पना का महत्व बढ़ जाता है। निम्नलिखित में से कौन से संरक्षण कृषि के अंतर्गत आते हैं? संरक्षण कृषि क्या होता है, ठीक है, इसमें आपको देखना है। इसमें पहला जो है एक धान्य कृषि पद्धतियों का परिहार, न्यूनतम जोत को अपनाना मतलब मिनिमम होल्डिंग एरिया, बागानी फसलों की खेती का परिहार, मृदा धरातल को ढकने के लिए फसल अवशिष्ट पराली का उपयोग, स्थानिक एवं कालिक फसल अनुक्रमण, फसल आवर्तनों को अपनाना। तो क्या होगा इसका आंसर आप लोग को देखना है। इसको मैं अच्छे तरीके से आपको समझा भी दूंगा, ठीक है ना। तो संरक्षण कृषि पद्धति, संरक्षित कृषि पद्धति, इसको अच्छे तरीके से देखिए, थोड़ा पढ़ लीजिए इसको क्या क्या इसमें है, और इसको मैं अच्छे तरीके से आपको समझा दूंगा बिल्कुल समय लगा के कि क्या इसका होगा, ठीक है ना। सभी लोग एक बार शेयर कर दो भाई, एक बार खूब शेयर कर दो अपने ग्रुप वगैरह में, थोड़ा लोगों को जोड़ो इससे यार। कितना बेहतरीन मैटर लेके आया हूँ, और केवल पढ़ने से नहीं, क्वेश्चन को करने से आपको ज़्यादा फायदा होगा। और कोई भी एक बुक को ध्यान रखें फ्रेंड, geography की कोई भी एक बुक ले लें, और माजिद हुसैन सर की indian geography ले लो, या जो वर्ल्ड और इंडियन दोनों साथ में आती है तो geography के लिए सबसे अच्छी किताब है, उसको ले लो। तो इसका क्या आंसर होगा जल्दी से बता दो आप लोग, फिर मैं आपको अच्छे तरह से इसको डिटेल कर दूंगा। इस प्रश्न को आप लोगों को समझने में थोड़ी दिक्कत हो रही होगी। इसका आंसर जो आपका होगा, और भी लोग जवाब दें, इसका क्या आंसर होगा।
हाँ बिल्कुल, विभा ने सही जवाब दिया है, सागर सोनी ने भी सही जवाब दिया है, इसका सी आंसर होगा। इसका सी आंसर है कि संरक्षण कृषि की संकल्पना का महत्व बढ़ जाता है। निम्नलिखित में से कौन से संरक्षण कृषि के अंदर? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, वेल डन सागर, विभा, बहुत अच्छा, आप लोगों ने सी आंसर दिया, बिल्कुल सही दिया है। आहिद, निर्मल, ये नहीं होगा, सी आंसर होगा। दो, चार और पांच, न्यूनतम जोत को अपनाना और मृदा धरातल को ढकने के लिए फसल अवशिष्ट पराली का उपयोग, इसको मल्चिंग बोलते हैं, और स्थानिक एवं कालिक फसल अनुक्रमण, फसल आवर्तनों को अपनाना, क्रॉप रोटेशन को अपनाना, ठीक है ना। तो इसके अंतर्गत क्या है, इसमें देखते हैं संरक्षण। संरक्षण या संरक्षित कृषि पद्धति के अंतर्गत संसाधन संरक्षण तकनीक की सहायता से टिकाऊ उत्पादन स्तर के साथ साथ पर्यावरण संरक्षण को ध्यान में रखते हुए फसल का उत्पादन किया जाता है। तो ये संरक्षण कृषि है। और संरक्षण कृषि में जमीन को या तो बिल्कुल भी नहीं जोता जाता है, जमीन को बिल्कुल नहीं जोता जाता है, या फिर कम से कम, कम से कम जुताई होती है, जिससे फसल अवशेष मृदा की सतह पर बने रहते हैं। जो फसल के अवशेष होते हैं वो मृदा की सतह पर बने रहते हैं। इससे मृदा क्षरण जो है, मृदा का अपरदन कम होता है। <coughs> सामान्यतः तीस प्रतिशत तक फसल अवशेषों द्वारा मृदा का ढका रहना आवश्यक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। हाँ, कुछ पूछा है निर्मल सेठ जी ने आपने। संरक्षण कृषि में फसल विविधीकरण मतलब फसल का डाइवर्सिटी, फसल चक्र, क्रॉप रोटेशन अति आवश्यक है। फसल विविधीकरण मिट्टी की उर्वरता को क्या करता है, बनाए रहता है। कभी ये फसल बो रहे हैं, कभी वो फसल बोल रहे हैं, तो अलग-अलग प्रकार के फसल को बो रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका सेगमेंट है एग्रीकल्चर, तो एग्रीकल्चर को है सो खूब अच्छे तरीके से ध्यान देना है, ठीक है ना। एग्रीकल्चर में अलग से क्वेश्चन लेके आऊंगा फ्रेंड। तो मैं आपको बार बार बोलता हूं सर, आप सोचते होगा कि सर एक ही चीज बोलते रहते हैं। बिल्कुल मैं geography में आप बिल्कुल आपको परेशान नहीं होना है, बेहतरीन तरीके से फिजिकल वर्ल्ड और indian geography कराऊंगा फ्रेंड। इंडियन पॉलिटी का भी आपको एमसीक्यू पूरा कराऊंगा, ज्यादा एमसीक्यू पे ध्यान दो और प्रॉपर एक्सप्लेन भी करता हूं एक एक चीज में। अगर जो भी टॉपिक आपका आता है वो मैं बिल्कुल पढ़ा देता हूं आपको। उसके बाद फिर आपका इन्वायरमेंट का आपका हो गया फ्रेंड, इसका भी पूरा प्रीवियस ईयर और एमसीक्यू करा दूंगा। और उसके बाद फिर आपका इकोनॉमी का जो सेक्शन होता है, इसका भी आपका प्रीवियस ईयर का और आपका जो अच्छे प्रश्न है, स्तरीय प्रश्न है, तो इस सारे चीजों को आपको करा दूंगा। तो I think आप लोगों को संरक्षित कृषि पद्धति जो है आपको समझ में आ गई होगी, दिक्कत नहीं होगा फ्रेंड। और संरक्षण कृषि में, संरक्षण कृषि में जो संरक्षण कृषि में फसल विविधीकरण मतलब क्रॉप डाइवर्सिटी, क्रॉप, क्रॉप को डाइवर्सिफाई करना है, ठीक है। बिल्कुल ध्रुव परमार जी स्वागत है आपका and very good evening and welcome. तो संरक्षण कृषि में जो क्रॉप का डाइवर्सिटी है एंड क्रॉप रोटेशन, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब क्रॉप का डाइवर्सिटी करते हैं, क्रॉप रोटेशन करते हैं, तो सॉइल फर्टिलिटी जो है काफी बेहतर हो जाती है, ठीक है। और संरक्षण कृषि की तकनीक को, जो संरक्षण मतलब, अ, संरक्षण कृषि के तकनीक को अमेरिका में, कनाडा में, अर्जेंटीना, ब्राजील इत्यादि देशों में बड़े ही बड़े स्तर पर इसको, अ, इम्प्लीमेंट किया गया है। और करीब करीब संरक्षण कृषि में ध्यान दीजिएगा, नोट भी कर लीजिए, इसलिए बोलता हूँ कॉपी पेन लेके बैठे। संरक्षण कृषि विश्व में कुल कृषि योग्य भूमि के लगभग 8.5% क्षेत्रफल में होती है। पूरे विश्व में बता रहे हैं, पूरे विश्व में 8.5% पर संरक्षण कृषि होती है। और संरक्षण कृषि के सिद्धांतों को पूर्ण रूप से लागू करने के लिए कई संसाधन संरक्षण तकनीकें अपनाई जाती हैं, ठीक है। जैसे लेजर है, लेजर है, लेवलर है, ठीक है, रेज्ड बेड प्लांट प्लांटर है, टर्बोसीडर है, टर्बोसीडर है, शून्य जुताई है, स्प्रिंकल इरिगेशन है, ठीक है। इन सब चीजों का इस्तेमाल किया जाता है, मतलब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। संरक्षण कृषि जो है ये काफी इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न आपका है फ्रेंड कि निम्नलिखित पद्धतियों में कौन सी कृषि में जल संरक्षण में सहायता कर सकती है? एग्रीकल्चर का तो खूब अच्छे तरीके से कर लो। निम्नलिखित पद्धतियों में से कौन सी, केवल कहाँ पर कौन दर्रा है, कौन ग्लेशियर है, ये सब अब नहीं ज्यादा पूछता है। ज्यादा पूछता है एग्रीकल्चर का, ज्यादा इंडस्ट्री का पूछता है, ज्यादा मिनरल से क्वेश्चन रहते हैं, ज्यादा ट्रेड एंड ट्रांसपोर्ट से, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर पर काफी ज्यादा कार्य हो रहा है, तो इंफ्रास्ट्रक्चर पे इंडिया में काफी काम हो रहा है, तो इन सब चीजों पर ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। एग्रीकल्चर अभी हॉट विषय है, इंडस्ट्री अभी आपका बना हुआ है, तो इन सब चीजों पे ज्यादा क्वेश्चन होगा। मिनरल्स वगैरह पे ज्यादा क्वेश्चन है, ट्रेड ट्रांसपोर्ट पे, ट्रांसपोर्ट पे कितना वर्क हो रहा है, तो ज्यादा क्वेश्चन इससे पूछा जाएगा फ्रेंड। तो निम्नलिखित पद्धतियों में से कौन सी कृषि में जल संरक्षण में सहायता कर सकती है, वाटर कंजर्वेशन में? तो कौन सा ऐसा सिस्टम है, ऐसा मेथोडोलॉजी है जो एग्रीकल्चर में वाटर कंजर्वेशन में सहायता कर सकती है? भूमि की कम या शून्य जुताई, ठीक है, तो मतलब कम जुताई करना या बिल्कुल ही जुताई नहीं करना, और खेत में सिंचाई के पूर्व जिप्सम का प्रयोग करना। जैसे कोई भी एग्रीकल्चर लैंड है उसमें बिफोर इरिगेशन आप जिप्सम का यूज कर रहे हैं। एंड थर्ड इज फसल अवशेष, मतलब जो पराली होता है, जो जिसको बिहार में भूसा बोलते हैं, हरियाणा में, पंजाब में पराली बोलते हैं, उत्तर प्रदेश में पराली बोलते हैं, फसल अवशेष को खेत में ही रहने देना, ठीक है ना। बिल्कुल स्वागत है जी अंकित तिवारी जी। एंड, uh, सभी लोगों ने आंसर क्या बताया है फ्रेंड, तो बिल्कुल जुड़े रहो। और मैं इस चैनल में नया हूं तो आप लोग थोड़ा, अ, सपोर्ट करो, जो पहले से आप लोग सभी लोग जिसमें हो, काफ़ी चैनल में काफ़ी संख्या है, सब्सक्राइबर काफ़ी हैं, तो आप लोग थोड़े चीज़ों को देखो और अच्छे तरीके से आपका पूरा कंप्लीट कराएंगे। इसका क्या आंसर होगा आपको देखना है फ्रेंड। तो इसका आंसर जो आपका होगा ये आपका सी आंसर होगा, ठीक है, इसका सी आंसर है, इसका सी आंसर होगा फ्रेंड कि भूमि की कम या शून्य जुताई। क्या होगा? भूमि की कम या शून्य जुताई। और तीसरा आपका है फसल अवशेष को खेत में ही रहने देना। तो ये आपका, अ, इसका आंसर होगा ए, मतलब, अ, पहला और तीसरा, ठीक है ना, पहला और तीसरा जो आपका है इसका आंसर होगा। अगला आपका फ्रेंड है, हम्म, हाँ, टेलीग्राम लिंक जो मेरा है निर्मल, मेरा टेलीग्राम लिंक जो है ये है, देखो इसको, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आर के एस आई पी, ये मेरा आंसर, मेरा ये टेलीग्राम लिंक, इससे जुड़ जाओ। तो हम्म, तो इसमें आपका है भूमि की कम, हाँ विभा जी बिल्कुल सही बताया, सी होगा, या शून्य जुताई, फसल अवशेष को खेत में ही रहने देना, कृषि में जल संरक्षण में सहायता कर सकता है, और खेत में सिंचाई से पूर्व जिप्सम का प्रयोग इस संदर्भ में प्रभावी नहीं है। तो विकल्प सी जो आपका है वो सही होगा। अगला प्रश्न है फ्रेंड, देखो ये, अ, भारत के प्रधानमंत्री भी, अ, इसका नाम लिए थे उन्होंने, ये प्रश्न पूछा गया है। ये प्रश्न आपका जो है फ्रेंड ये 2016 का क्वेश्चन है, ये 2016 का क्वेश्चन पूछा गया है एग्रीकल्चर का। एग्रीकल्चर पे खूब ध्यान दो, बार बार बोल रहा हूँ। खुशी वर्मा जी स्वागत है आपका। हाँ, ए नहीं होगा। इसमें आप देख सकते हो, अ, इसमें इसमें, अ, देश के प्रधानमंत्री साहब ने भी नीम आलेपित यूरिया के बारे में बात किया था। और जितना भी आपका करीब 15 मंथ का, डेढ़ साल का फ्रेंड, डेढ़ साल के जितने भी कार्यक्रम हैं, गवर्नमेंट के जितने भी स्कीम हैं, उसका भी मैं अलग से करा दूंगा, ठीक है, उसको मैं जल्दी आपके सामने लेके आ रहा हूं। तो भारत सरकार कृषि में नीम आलेपित यूरिया के उपयोग को क्यों प्रोत्साहित करती है, ठीक है, इसका आपको आंसर देना है। मृदा में नीम तेल के निर्मुक्त होने से मृदा सूक्ष्म जीवों द्वारा नाइट्रोजन यौगिकरण बढ़ाता है। उसके बाद नीम लेप मृदा में यूरिया के घुलने की दर को धीमा कर देता है। नाइट्रस ऑक्साइड जो कि एक ग्रीन हाउस गैस है, फसल वाले खेतों में वायुमंडल में बिल्कुल भी विमुक्त नहीं होती और विशेष फसलों के लिए यह एक अपतृणवासी, अपतृणवासी और एक उर्वरक का संयोजन है। तो क्या इसका आंसर होगा, जल्दी से बता दो। ए बी सी डी क्या होगा? नीम आलेपित यूरिया। तो नीम आलेपित यूरिया से क्या फायदा होता है, ठीक है, क्या फायदा है इसको बताना है। डी आंसर जो आपका है, और लोग भी बताएं, डी आंसर होगा। और कल आपका सेशन ये फिर रहने वाला है फ्रेंड, तो थोड़ा आप लोग इसको शेयर कर दें, ज्यादा लोगों को जोड़ें, ज्यादा लोग रहेंगे तो अच्छा रहेगा। तो कल ये सेशन इसका आज मैं 40 क्वेश्चन करूंगा, ठीक है ना, आज मैं 40 क्वेश्चन करूंगा और फिर मैं कल 41 से लेकर 41 से लेकर, क्योंकि टोटल आपका करीब करीब दस साल के प्रश्न को देखा जाए, 2011 से लेकर 2020 तक के क्वेश्चन को देखा जाए तो करीब करीब 145 से 150 क्वेश्चन आपका है। तो ये सारे प्रश्न आपके geography के सारे क्वेश्चन को मैं करा दूंगा आपको अच्छे तरीके से, एक एक प्रश्न को अच्छे तरीके से बता दूंगा। तो इसका क्या आंसर होगा? ध्रुव परमार जी ने बताया है, इसका बी आंसर होगा, बिल्कुल सही बताया है ध्रुव, ध्रुव परमार जी। ये, ये आंसर होगा, नीम लेप मृदा में यूरिया के घुलने की दर को क्या करता है, धीमा करता है। नीम लेप मृदा में यूरिया के घुलने की दर को क्या करता है, धीमा कर देता है। तो ये इसका आंसर आपका होगा, ठीक है ना। तो बी इसका आंसर है फ्रेंड, बाकी सब क्या है, गलत है। और ध्यान से देख लीजिएगा, जब सामान्य यूरिया का उपयोग करते हैं हम लोग, जब सामान्य यूरिया का उपयोग करते हैं तो वह अमोनियम कार्बोनेट में परिवर्तित हो जाता है। किसमें बदलता है? अमोनियम कार्बोनेट में। इसमें से कुछ यूरिया अमोनिया गैस में परिवर्तित हो जाती है, जिसे अमोनिया वाष्पीकरण कहते हैं। और वाष्पीकरण के दौरान 8 से 10% नाइट्रोजन की हानि होती है, 8 से 10% नाइट्रोजन की हानि होती है। और नीम में जो नीम का जो पेड़ होता है, फिर उसके जो पत्ते होते हैं, नीम में ऐसे गुण हैं जो प्रत्येक स्तर पर नाइट्रोजन की क्षति को क्या करता है, कंट्रोल करता है। और यह नाइट्रेट निर्माण की प्रक्रिया को क्या करता है, धीमा करता है। नीम आलेपित यूरिया के प्रयोग करने का कारण है कि यह जल में जाकर शीघ्रता से नहीं घुलता है और पौधे के लिए लंबे समय तक उपलब्ध रहकर उसकी वृद्धि में सहायक बन पाता है। नीम आलेपित यूरिया की क्या विशेषताएं हैं, ध्यान दीजिएगा। बिल्कुल ध्रुवा, बिल्कुल वेलकम. एंड यह पौधों की जड़ों में लंबे समय तक टिक कर पौधों का पोषण और उच्च गुणवत्ता प्रदान करता है और नाइट्रोजन की अनुपलब्धता और निम्न जल स्तर में भी यह कारगर है। नीम प्राकृतिक तौर पर पौधे की प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाता है। जो नीम है वो पौधों का क्या करता है, इम्यूनिटी बढ़ाता है, प्रतिरोधी रेजिस्टेंस बढ़ा देता है।
और 2015 में ये प्रधानमंत्री साहब ने इसका जिक्र किया था, सरकार ने 2015 में यूरिया उत्पादकों को 100% तक नीम लेपित यूरिया उत्पादन की मंजूरी देना और कम से कम 75% घरेलू यूरिया उत्पादन का नीम लेपित उत्पादन अनिवार्य बनाना तय किया गया ताकि किसानों को लाभ हो, ठीक है ना। तो ये कितना इंपॉर्टेंट है देखो, तो सामान्य यूरिया का जब प्रयोग करते हो, सामान्य यूरिया का जब किसान प्रयोग करते हैं तो यह अमोनियम कार्बोनेट में बदल जाता है और कुछ यूरिया अमोनिया गैस में परिवर्तित हो जाती है, जिसे अमोनिया का वाष्पीकरण कहते हैं, अमोनिया का वाष्पीकरण कहते हैं। और वाष्पीकरण के कारण क्या होता है, 8 से 10% नाइट्रोजन की हानि हो रही है। और नीम, नीम ऐसा है, बहुत गुण होता है नीम में, फार्मास्यूटिकल में काफी इस्तेमाल किया जाता है, कॉस्मेटिक में इस्तेमाल किया जाता है। तो नीम जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं वो है सो इसका इस्तेमाल करते हैं। तो नीम में ऐसे गुण हैं जो प्रत्येक स्तर पर नाइट्रोजन की जो क्षति होती है उसको कम करता है, कंट्रोल करता है, और ये नाइट्रेट निर्माण की प्रक्रिया को धीमा करता है, ठीक है ना। नाइट्रेट प्रक-, प्रक-, निर्माण की प्रक्रिया को क्या करता है, स्लो डाउन कर देता है। और नीम आलेपित यूरिया के प्रयोग करने के कारण ये जल में जाकर शीघ्रता से नहीं घुलता है और पौधे के लिए लंबे समय तक अवेलेबल रहता है और उसके वृद्धि में सहायक बनता है, ठीक है। और नीम आलेपित जो यूरिया है फ्रेंड, तो पौधों की जड़ों में लंबे समय तक बना रहता है, इससे पौधों को पोषण देता है, क्वालिटी प्रदान करता है, ठीक है। तो ये सब इसके इंपॉर्टेंट है, 2015 में है सो इसको इम्प्लीमेंट किया गया, तो बहुत इंपॉर्टेंट है आपका इसका। बहुत बहुत धन्यवाद सभी लोगों का। अगला है लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, आज 40 क्वेश्चन करेंगे और कल से, कल जो हम लोग हैं, आ, कल थोड़ी संख्या बढ़ाओ आप लोग यार, ठीक है ना, थोड़ा अच्छा नहीं, कम रहने से थोड़ा मोटिवेशन कम हो जाता है। तो कल 41 से हम लोग क्वेश्चन करेंगे और 20 क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, 20 से लेकर 25 क्वेश्चन करेंगे, ठीक है ना। और संडे को आपका Special Class होने वाला है शाम को 6 बजे, जिसमें हम लोग physical geography में जियोमॉर्फोलॉजी के क्वेश्चन को करने वाले हैं और एक एक चीजों को अच्छे तरीके से बताएंगे। तो ये जो आपका है एफ ए ओ आपका पारंपरिक कृषि प्रणालियों को सार्वभौम रूप से महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली की हैसियत प्रदान करता है। इस पहल का संपूर्ण लक्ष्य क्या है, ये प्रश्न पूछा गया था आपका। तो ये प्रश्न को आप देख सकते हैं, एफ ए ओ, ठीक है, एफ ए ओ पारंपरिक कृषि प्रणालियों को सार्वभौम रूप से महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली मतलब globally important agriculture heritage system, globally important agriculture heritage system, note कर लो, ठीक है ना। तो आपका क्या हो जाएगा, ग्लोबली, आपका globally important agriculture heritage system, तो इसके अंतर्गत क्या है, अभी निर्धारित जी आई ए जी एस के स्थानीय समुदायों को आधुनिक प्रौद्योगिकी, आधुनिक कृषि प्रणाली का प्रशिक्षण एवं वित्तीय सहायता प्रदान करना। हम्म, सर ये कितने टाइम से क्लास रहती है? ये छह बजे से क्लास रहती है, खुशी वर्मा डेली छह बजे से क्लास रहती है। तो जितने सारे लोगों को जोड़ो इसमें कम से कम मैक्सिमम, मैं अभी इस चैनल पे नया आया हूँ फ्रेंड, ज़्यादा मेरी क्लासेस नहीं हुई हैं, तो ऐसे मैं बहुत दिनों से पढ़ा रहा हूँ Unacademy पे, तो थोड़ा और संख्या में लोगों को जोड़ेंगे या आप ही लोग कर सकते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, अपने फ्रेंड्स वगैरह को कम्युनिकेट करें। तो क्या इसका होगा आपका globally important agriculture heritage system. तो ये शायद आपने नहीं पढ़ा होगा तो मैं इसको बता देता हूं फ्रेंड, इसका जो आंसर आपका होगा, आप लोग कोशिश करो इसका क्या आंसर होगा। हम्म सर क्लास सेवन पी एम से रखिए, मैं थोड़ी इसकी टाइमिंग चेंज करूंगा, मंडे ट्यूसडे से इसकी टाइमिंग चेंज होगी तो मैं आपको बता दूंगा, टेलीग्राम लिंक से जुड़े रहें तो मैं बता दूंगा। इसका आंसर होगा फ्रेंड, आपने शायद नहीं पढ़ा होगा तो मैं इसको बता दूं कि इसका आंसर जो आपका होगा बी आंसर होगा। ये जो आपका है पारंपरिक कृषि प्रणालियों को सार्वभौम रूप से महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली, ठीक है ना, globally important agriculture heritage system G I A S H, simple समझो, ठीक है ना। तो क्या है ये? तो ये है पारितंत्र अनुकूली परंपरागत कृषि पद्धति और उनसे संबंधित परिदृश्य कृषि जैव विविधता, स्थानीय समुदायों के ज्ञान तंत्र का अभिनिर्धारण एवं संरक्षण करना, ठीक है, मतलब इकोसिस्टम के अकॉर्डिंग एग्रीकल्चर करना और उससे रिलेटेड जो एग्रीकल्चर में जो बायोडायवर्सिटी है, जो लोकल कम्युनिटीज है, उसके नॉलेज में इनहेंस करना, नॉलेज को बढ़ाना, ठीक है, और उसको कंजर्व करना। तो ये है। तो पारंपरिक और स्वदेशी ज्ञान प्रणाली के उपयोग की बात कही गई है, पारंपरिक और स्वदेशी ज्ञान प्रणाली के उपयोग की बात कही गई है। जी आई एच एस मतलब क्या हो गया, globally important agriculture heritage system से कोई से संबंध कोई प्रावधान नहीं है। सार्वभौम रूप से महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली विश्व भर में स्थित है, ध्यान ध्यान देना, ठीक है ना। सार्वभौम रूप से महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली विश्व भर में स्थित है। विशेषता के तौर पर वे साइट्स हैं, मतलब वे क्षेत्र हैं जो कृषि में, एग्रीकल्चर में डाइवर्सिटी, वाइल्ड लाइफ में डाइवर्सिटी, नॉलेज एवं कल्चर के लिहाज से महत्वपूर्ण है। बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका है। सरल रूप से कृषि विरासत प्रणाली के अंतर्गत उन कृषि क्षेत्रों को संरक्षण किया जाता है जो आर्थिक, पर्यावरणीय, सांस्कृतिक सततता एवं जलवायु परिवर्तन के नजरिए से महत्वपूर्ण है।
तो ये जो आपका एग्रीकल्चर विरासत प्रणाली जो जी I H S है उसके अंतर्गत क्या होता है, कोई पूछेगा तो क्या बताइएगा? इकोनॉमिकली, इन्वायरमेंटल के हिसाब से, कल्चरली पॉइंट ऑफ व्यू से, सस्टेनेबल पॉइंट ऑफ व्यू से, क्लाइमेटिक चेंज के नजरिए से महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। और वे वैश्विक रूप से क्या होता है, वो इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर एरिया है। हाँ हाँ, what is the full form of G I H S? Full form is global important agricultural heritage site, ठीक है ना, global important agricultural heritage site. उसमें ध्यान क्या रखा जाता है, सिंपल रूप से आपसे पूछा जाएगा कि जी I H S क्या है, अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे? आप बताएंगे कि जी I H S का मतलब होता है sir global important agriculture heritage site. तो मेरे को समझ में नहीं आया क्या है, तब आपको बताना है कि इसके अंतर्गत जो है आर्थिक, इकोनॉमिक, पर्यावरणीय, इन्वायरमेंटल, कल्चरल, सांस्कृतिक सततता मतलब सस्टेनेबल डेवलप, सस्टेनेबल पर्यावरण को नुकसान नहीं हो, क्लाइमेटिक चेंज के नजरिए से महत्वपूर्ण है और ये ग्लोबल रूप से जी I H S पाए जाते हैं, महत्वपूर्ण कृषि स्थल होता है। तो यहाँ पर आपका यहीं तक आपका करते हैं प्रश्न। तो हम लोगों ने सो फिर अगले क्लास में हम लोग कल फिर मिलेंगे और 41 से क्वेश्चन को करेंगे फ्रेंड। और संडे को मतलब देखो मेरा जो क्लास का शेड्यूल है शाम को 6 बजे वाली, तो मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे ये 4 दिन मैं पढ़ाऊंगा आप लोग को, जिसमें मैं 2 दिन वर्ल्ड geography पढ़ाऊंगा, एक दिन physical geography और एक दिन indian geography, और मेरी 1.5 घंटे की क्लास होगी, मेरी 1.5 घंटे की क्लास होगी। हम्म हम्म अच्छा ठीक है, बिल्कुल सिलेबस तो खत्म करूंगा ही, डोंट वरी, ठीक है, देखता हूँ 2 ही दिन कर दूंगा, नो प्रॉब्लम, सिलेबस तो खत्म करूंगा ही और 1.5 घंटे पढ़ाऊंगा, तो जो इम्पोर्टेंट होगा आपका वो बिल्कुल कराऊंगा। तो फ्रेंड यहाँ पर आ, हाँ दो ही जैसा आप लोग करेंगे, देखो जैसा भी आप लोग बताएंगे, जिस अकॉर्डिंग करेंगे आपको फायदा होना चाहिए, तो इसके अकॉर्डिंग करेंगे। तो geography और इन्वायरमेंट आप मेरे को दोनों पोर्शन कराना है फ्रेंड, geography और इन्वायरमेंट इकोलॉजी दोनों कराना हो तो बिल्कुल कराऊंगा। तो मेरे कोड वगैरह का यूज करते रहो, RKS10 है, लाइक शेयर करो, मैक्सिमम लोगों को इसमें जोड़ो फ्रेंड, ठीक है ना। तो सभी लोग एक बार शेयर कर दो, अपने फ्रेंड्स वगैरह कम्युनिकेट करो, लोगों को, बहुत लोगों को पता नहीं है। तो इतना ही रहने देते हैं। और RKS10 मेरा कोड है, और इसमें आप प्लस है, आइकॉनिक है, दोनों में से किसी में एडमिशन ले सकते हैं।